नमस्कार, गुड इवनिंग, क्या हाल चाल है प्यारे बच्चों। तो आज का वीडियो होने वाला है IUPAC nomenclature of coordination compounds. ठीक है, कई सारे रूल्स आपको पता चलेंगे कि किस तरह से हम रूल्स को फॉलो करके कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स के नाम लिखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। नाम लिखने से पहले आपको कुछ चीजों का ध्यान रखना पड़ेगा जब भी आप कोऑर्डिनेशन कंपाउंड का नेमिंग करेंगे। तो देखिए कौन कौन सी चीजों का ध्यान रखना। पहला, जब भी बच्चों आप नाम लिखेंगे हमेशा सारा के सारा नाम स्मॉल लेटर्स में लिखा होगा। All coordination name should be written in the small letters. ठीक है, दूसरा, दूसरा क्या ध्यान रखना है कि जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, है ना, कोऑर्डिनेशन स्फीयर मतलब जो स्क्वायर ब्रैकेट के अंदर होता है उसमें पूरा के पूरा नाम एज ए वन वर्ड आता है, पूरा एक साथ आएगा विदाउट एनी गैप, कहीं पर भी गैप नहीं देना है। ठीक है, तीसरी चीज ध्यान रखना है कि गैप कब देना है, जब काउंटर आयन आए। जो भी काउंटर आयन हो, चाहे वो पॉजिटिव काउंटर आयन हो चाहे नेगेटिव काउंटर आयन हो, तो काउंटर आयन और कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बीच में गैप आपको देना है। ठीक है, और तीसरी चीज सबसे इंपॉर्टेंट ध्यान रखनी है, जब भी आप किसी मेटल के बारे में लिखते हैं तो मेटल के साथ उसका ऑक्सीडेशन नंबर आता है ब्रैकेट में। ठीक है, अब कुछ एग्जांपल देख लेते हैं। देखो जैसे हमने लिखा है पोटेशियम हेक्सासाइनोनिकलेट, ठीक है, तो पोटेशियम इसका मतलब काउंटर आयन है, ठीक है, क्योंकि दोनों के बीच में गैप है और ये पूरा के पूरा एक साथ आ रहा है, तो इसका मतलब ये क्या है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर है। और ये रोमन में मैंने लिखा है तीन और उसमें अंदर ब्रैकेट, इसका मतलब ये मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर है और मेटल कौन सा है, निकल। दूसरा देख लेते हैं, देखो ये क्लोराइड काउंटर आयन है और ये पूरा के पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, तो इसमें मेटल कौन सा होता है, सिल्वर मेटल है, और बगल में जो है ये जो है इस, इसका मेटल का ऑक्सीडेशन नंबर लिखा है। तो इस तरह से आपको लिखना है, कहीं भी आपको कैपिटल लेटर यूज नहीं करना है। और कोऑर्डिनेशन स्फीयर में पूरा के पूरा नाम विदाउट गैप आएगा। गैप कब देना है, जब कोई, चाहे वो पॉजिटिव हो चाहे वो नेगेटिव हो। क्लियर हो गया, चलिए आगे बढ़ते हैं। तो रूल नंबर वन क्या बोलता है, ठीक है, वन बाय वन मैं सारे रूल क्लियर करूंगा, नाम पूरा आएगा लेकिन पहले आपको एक एक रूल को समझना पड़ेगा। ठीक है, तो रूल नंबर वन है कि जब हमारे पास काउंटर आयन हो तो काउंटर आयन बच्चों नेगेटिव भी हो सकता है और पॉजिटिव भी हो सकता है, या कोई ऐसा कोऑर्डिनेशन कंपाउंड हो जिसमें कोई काउंटर आयन न हो। तो काउंटर आयन को लिखने का क्या तरीका है पहले वो देख ले। तो ये बोल रहा है अगर काउंटर आयन कैटायन होता है, ठीक है, तो उसको हमेशा पहले लिखा जाता है, और बच्चों अगर काउंटर आयन नेगेटिव होता है तो उसको हमेशा कोऑर्डिनेशन के बाद लिखा जाता है। क्लियर हो गया। अब देखो फॉर एग्जाम्पल यहाँ पे देखिए, यहाँ काउंटर आयन नेगेटिव है और ये कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, तो काउंटर आयन नेगेटिव है तो इसको हमेशा कोऑर्डिनेशन स्फीयर के बाद लिखते हैं। तो सबसे पहले हमने कोऑर्डिनेशन स्फीयर का नाम लिखा, देखिए टेट्रा अमीन कॉपर, ये पूरा के पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, कोऑर्डिनेशन स्फीयर, और ये काउंटर आयन है, तो काउंटर आयन नेगेटिव था तो हमने उसको बाद में लिखा। क्लियर। दूसरा कंपाउंड देखिए, दूसरे कंपाउंड में काउंटर आयन पॉजिटिव है, ठीक है, तो इसका मतलब जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो नेगेटिव होगा। तो जब अगर काउंटर आयन पॉजिटिव है तो उसको पहले लिखा जाता है। देखिए काउंटर आयन हमने पहले लिखा है इस समय, और कोऑर्डिनेशन स्फीयर पूरा के पूरा बाद में लिखा है विदाउट एनी गैप। तो ये ध्यान रखना है आपको कि काउंटर आयन कौन सा है, तो पॉजिटिव होगा तो पहले लिखेंगे, नेगेटिव होगा तो बाद में लिखेंगे। क्लियर। और तीसरे में बच्चों देखो कोई काउंटर आयन है नहीं, तो इसमें पूरा के पूरा नाम विदाउट एनी गैप लिखा जाएगा। देखिए पूरा के पूरा नाम लिखते हैं। और चीजें मैं धीरे-धीरे बताऊंगा कि नाम कैसे आता है। तो सबसे पहले ये स्लाइड केवल काउंटर आयन के नाम लिखने के लिए, क्लियर हो गया। चलो इतना ही ध्यान रखना है। रूल नंबर टू क्या बोलता है कि लाइगेंड्स जो जुड़े होते हैं मेटल के साथ, लाइगेंड्स देखा होगा, तो लाइगेंड्स एक दो तीन चार कितने भी बहुत सारे लाइगेंड हो सकते हैं। तो सबसे पहले हम जब लाइगेंड का नाम लिखेंगे तो वो लाइगेंड का नाम हमेशा उस सेंट्रल एटम से पहले आता है, before the name of central atom. Central atom बाद में आएगा, लाइगेंड का नाम पहले आएगा। और लाइगेंड अगर एक से ज्यादा होते हैं, एक से ज्यादा टाइप के होते हैं, तो सबको हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखेंगे। ठीक है, चलो एक एग्जांपल से समझते हैं। अब देखिए यहां पर जो है मेटल है सिल्वर और लाइगेंड है अमीन, और ये काउंटर आयन है, तो काउंटर आयन नेगेटिव है तो, तो लास्ट में आएगा। तो सबसे पहले लाइगेंड का नाम लिखेंगे, ठीक है। तो लाइगेंड कितने हैं, लाइगेंड है बच्चों अमीन, देखो ये अमीन A A M I N अमीन, ये लाइगेंड हो गया। और कितने लाइगेंड है, दो लाइगेंड है, तो हमने लिखा डाई अमीन। अब सिल्वर हमने कब लिखा, लाइगेंड के बाद, तो ये लाइगेंड पहले आ गया और बाद में आ गया, ठीक है। और क्लोराइड नेगेटिव काउंटर आयन है तो सबसे लास्ट में लिखा जाएगा। क्लियर। दूसरा देखिए दो लाइगेंड है, एक अमीन भी है और क्लोरीन भी है। तो जब एक से ज्यादा लाइगेंड आ जाए तो दोनों को या तीनों को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं। तो अमीन का ए और क्लोरीन का सी, तो ए पहले आएगा। तो देखिए, देखो अमीन पहले लिखा है, अमीन जब भी लिखोगे A double M I N E अमीन आएगा। और कितने अमीन है, दो, तो दो लिखे दो अमीन। और उसके बाद बच्चों हमने लिखा है सीएल, तो सीएल को लिखते हैं हम क्लोरिडो, क्लोरिडो। और कितने क्लोरिडो हैं, चार क्लोरिडो है, तो यहाँ पे लिखा है टेट्रा क्लोरिडो, ठीक है। और लास्ट में हम क्या लिखेंगे, मेटल का नाम लिखेंगे, प्लेटिनम। क्लियर। अब यहाँ पर देखिए, यहाँ पर काउंटर आयन पॉजिटिव है तो पहले पॉजिटिव काउंटर आयन का नाम आएगा, फिर लाइगेंड आएगा और फिर लास्ट में जो है मेटल का नाम आएगा। तो देखिए पोटेशियम पहले लिख दिया हमने, गैप दे दिया। लाइगेंड कितने हैं, छह लाइगेंड है, और कौन से लाइगेंड है, साइनो, तो हेक्सा साइनो, और मेटल का नाम क्या है, फेरेट। क्लियर। तो ध्यान क्या रखना है कि लाइगेंड का नाम पहले आना चाहिए। लाइगेंड अगर एक से ज्यादा टाइप के होते हैं तो सबको किस फॉर्म में लिखते हैं, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं, ठीक है। अगर दो लाइगेंड हो तो डाई ट्राई टेट्रा इस तरह से। अभी नेक्स्ट स्लाइड उसी पे आने वाली है। नेक्स्ट हमारे पास है rule number three. Rule number three बच्चों ये बोलता है कि जब एक से ज्यादा टाइप के लाइगेंड होते हैं तो उनके आगे जो है हम डाई ट्राई टेट्रा पेंटा इस तरह से हम वर्ड इस्तेमाल करते हैं। अभी आपने पहले देखा होगा, ठीक है ना। तो देखिए एग्जाम्पल देखिए अब, तो और सारे लाइगेंड हमेशा अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखने हैं, दो चीज का ध्यान रखना, अल्फाबेटिकल ऑर्डर और उनका जो जितना नंबर होगा उसमें डाई ट्राई टेट्रा या मोनो यूज होगा। तो अब देखिए इसमें काउंटर आयन नेगेटिव है तो इसको लास्ट में लिखेंगे। पहले जितने लाइगेंड है उन सबका नाम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक है। तो अमीनो में ए आ जाएगा, वाटर को बच्चों हम एक्वा बोलते हैं तो ए भी आ जाएगा, ठीक है, और क्लोरीन को हम क्लोरिडो बोलते हैं। तो इस पूरे का नाम होगा पहले सारे लाइगेंड। देखिए पहले देखो अमीन आ गया, A A M I N E amine, और कितने अमीन है, चार अमीन है यहां पर, ठीक है। तो हमने लगा दिया टेट्रा, क्लियर। उसके बाद वाटर को लिखेंगे हम एक्वा, तो एक्वा एक ही है तो एक ही लिखा हमने एक्वा। उसके बाद क्लोरीन है तो हमने लिखा क्लोरिडो। देखो तीनों लाइगेंड एक साथ लेकिन अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, ठीक है। और लास्ट में आ जाएगा हमारा मेटल यानी कोबाल्ट, और काउंटर आयन अपने लास्ट में लिखा है क्योंकि नेगेटिव है वो। दूसरा देखिए तो यहां पर लाइगेंड अमीन भी है, क्लोरीन भी है और नाइट्रो भी है, तीन लाइगेंड है, तो तीनों का alphabetical order with di tri tetra. तो देखो अमीन कितने हैं, दो हैं, तो हो जाएगा डाई अमीन, क्लियर यहां तक। उसके बाद है क्लोरो, तो क्लोरिडो को हम यहाँ पे लिखे क्लोरिडो, पूरा हो गया। नाइट्रो को क्या आएगा, ना, नाइट्रो। ये देखो तीनों लाइगेंड आ गए, एन सी और ए, ठीक है। क्लोरिडो और नाइट्रो एक एक है तो हमने उनके आगे डाई ट्राई क्वेश्चन लगाया। लास्ट में आ गया मेटल प्लेटिनम। अब तीसरा देखते हैं क्या पूछा है। देखो लाइगेंड अमीनो एक्वा दोनों तीन तीन है, तो हम पहले लाइगेंड का नाम लिखेंगे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। तो देखो ट्राई अमीन, ठीक है, उसके बाद ट्राई और एक्वा यानी A Q U A aqua, tri amine tri aqua, दोनों तीन तीन है तो तीनों को हमने लिखा। उसके बाद हमने किसका नाम लिखा, मेटल का नाम लिखा क्रोमियम, और लास्ट में काउंटर आयन क्लोराइड। क्लियर हो गया। तो इस तरह से जब भी एक से ज्यादा टाइप के लाइगेंड होते हैं, ठीक है, और ज्यादा होते हैं, कोई चार कोई तीन, तो उनका आ, हम आ, नाम डाई ट्राई में लिखते हैं और प्लस उस लाइगेंड का अल्फाबेटिकल ऑर्डर। क्लियर। अब मान लिया जाए आपके पास पॉलीडेंटेड लाइगेंड हो, ठीक है, अभी जितने भी हमने लाइगेंड देखे सारे मोनोडेंटेड लाइगेंड, अगर इन केस पॉलीडेंटेड लाइगेंड हो तो उनका नाम कैसे लिखेंगे, ठीक है। तो बच्चों जब भी पॉलीडेंटेड लाइगेंड होता है तो उसके आगे जो प्रीफिक्स यूज होता है तो वो बिस, ट्रिस एंड टेट्राकिस। बिस का मतलब वो टू टाइम्स है, ट्रिस का मतलब वो थ्री टाइम्स है, टेट्राकिस का मतलब वो फोर टाइम्स है, ठीक है। और उस पूरे लाइगेंड का नाम हम पैरेंथेसिस यानी ब्रैकेट में इनक्लोज्ड करेंगे इस तरह से, ठीक है। चलो फॉर एग्जांपल सी आर, यह है ई एन, तो ई एन होता है बच्चों इथाइलिन डाई अमीन, तो ई एन का फॉर्मूला होता है C H two C S two N H two N N H two, तो इस पूरे को हम शॉर्टकट में बोलते हैं ई एन। तो कितने ई एन है, तीन, ठीक है। तो इसमें ट्राई नहीं आएगा, इसमें आएगा बच्चों ट्रिस, ठीक है। तो सबसे पहले हम लिखेंगे, देखिए ट्रिस, ट्रिस लिख दिया, अब ब्रैकेट क्लोज कर, ब्रैकेट ओपन कर दिया हमने, शुरू कर दिया ब्रैकेट, पैरेंथेसिस के अंदर आना चाहिए। तो इस पूरे का नाम है ethane one two di amine. Ethylene diamine के बजाय हम क्या लिखेंगे, एथेन वन टू डाई अमीन, ठीक है। और उसको किसमें करेंगे, ब्रैकेट में करेंगे, ठीक। और उसके बाद मेटल क्रोमियम और लास्ट में काउंटर आयन क्लोराइड। क्लियर। दूसरा देखिए, एक ये भी है और एक ये भी है, ठीक है। तो दोनों हमारे पास लाइगेंड है, ये इसका नाम आएगा अल्फाबेटिकल ऑर्डर। तो क्लोरिडो, क्लोरिडो, देखो क्लोरिडो और क्लोरिडो कितने डाई हैं, दो क्लोरिडो हैं। अब इस पूरे का नाम है बच्चों ट्राइफिनाइल फॉस्फीन, ट्राइफिनाइल फॉस्फीन, तो हमने इसको ब्रैकेट के अंदर बंद कर दिया, ट्राइफिनाइल फॉस्फीन। और कितने हैं, दो हैं, तो डाई के बजाय क्या आएगा, बिस, बिस ट्राइफिनाइल फॉस्फीन, और लास्ट में हमने मेटल लिखा निकल। क्लियर। तीसरा आ जाओ, देखो ये भी वही है, ethylene diamine, same to same है, इसको हम ई एन भी लिख सकते हैं, है ना, ई एन और थ्री, इस तरह आ गया। अच्छा अब देखिए इस पूरे का नाम कैसे होगा, कितने हैं ये, ई एन तीन है ना, तो ट्रिस आ गया, tris ethane one two diamine cobalt और लास्ट में सल्फेट। क्लियर हो गया। तो इस तरह से हम इसका नाम लिखते हैं, यानी ध्यान रखिए अगर पॉलीडेंटेड लाइगेंड हो तो ब्रैकेट के अंदर क्लोज करना है और बिस, ट्रिस, टेट्राकिस, इस तरह से उसका नाम आ जाएगा। उन्हें कितने नंबर है वो आगे। नेक्स्ट बच्चों हमारे पास है rule number five. Rule number five क्या बोलता है, देखिए रूल नंबर फाइव बोलता है कि जो भी मेटल कैटायन होगा, एनायन होगा या न्यूट्रल होगा, उसका जो ऑक्सीडेशन स्टेट है वो उसके जस्ट बाद में आएगा, इन रोमन नंबर में लिखा जाएगा और साथ में ब्रैकेट के अंदर क्लोज होगा, जैसे ऐसे अभी आपने देखा होगा, यानी ठीक है। तो मेटल के बाद जस्ट उसका ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना होता है with, with in bracket. Clear. For example देखिए अब हमारे पास है, अ, के थ्री, ठीक है, और A L C two O four, C two O four को बोलते बोलते हैं ऑक्सलेटो, ऑक्सलेटो, और कितने ऑक्सलेटो हैं, तीन है, तो हो जाएगा बच्चों ट्राई, ठीक है। तो देखिए कैसे नाम आएगा, सबसे पहले आएगा पॉजिटिव काउंटर आयन है तो सबसे पहले इसको लिखोगे पोटेशियम, उसके बाद है ट्राई ऑक्सलेटो, देखो ट्राई ऑक्सलेटो आ गया, और लास्ट में आ गया एल्यूमिनेट, ठीक है। और ये देखिए बच्चे, ये ब्रैकेट में उसका ऑक्सीडेशन नंबर है, तो कितना है, प्लस थ्री, क्लियर। उसके बाद सेम कहानी जिंकेट के साथ, तो देखो OH है तो OH को हम बोलेंगे हाइड्रोक्सी, ठीक है, तो sorry hydroxo, not hydroxy, hydroxo है ना। तो पहले पोटेशियम आ गया, काउंटर आयन पहले लिखेंगे, उसके बाद है हाइड्रोक्सो, तो हाइड्रोक्सो ये वाला हाइड्रोक्सो, और कितने हाइड्रोक्सो हैं, सॉरी ये वाला हाइड्रोक्सो है ना, और कितने बच्चों, चार हाइड्रोक्सो है, देखो तो टेट्रा हाइड्रोक्सो और लास्ट में जिंकेट आ गया, क्लियर। तो कहानी समझ में आ गई होगी आपको कि, अ, ऑक्सीडेशन नंबर उसके बाद लिखा जाता है, कुछ ज्यादा इंपॉर्टेंट यानी कुछ ज्यादा, उम, टफ है नहीं। अब सबसे नंबर सिक्स काफी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब देखिए क्या इंपॉर्टेंट क्यों है। अगर बच्चों हमारे पास जो कॉम्प्लेक्स आयन है वो अगर कैटायन होता है तो जो मेटल है उसका नेम एज ए एलिमेंट की तरह लिखा जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट है ना। तीन ही तरह के हो सकते हैं हमारे पास, या तो कैटायन होगा या तो एनायन होगा या तो न्यूट्रल होगा। तो अगर कॉम्प्लेक्स कैटायन है, और कॉम्प्लेक्स कैटायन कब होगा, जब उसका काउंटर आयन नेगेटिव होगा, सीधी सी बात है। तो अगर काउंटर आयन नेगेटिव है इसका मतलब जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है, ये वाला हिस्सा है, वो पॉजिटिव होगा, जिसको हम कैटायन बोलेंगे। तो जो बच्चों मेटल होगा वो एज ए एलिमेंट की तरह लिखा जाएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखना। कैसे, देखो, तो सबसे पहले हमने लाइगेंड लिख दिए टेट्रा अमीन, लिख दिया लाइगेंड, ये तो आपको मालूम चला। कोबाल्ट को सॉरी कॉपर है ना, sorry copper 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 copper, ये तो हाँ कॉपर यानी सी यू करो इसको, है ना, हाँ सी यू, तो हो गया कॉपर और लास्ट में हमने क्या लिखा, सल्फेट, और इस समय उसका ऑक्सीडेशन नंबर आ गया प्लस। अगर बच्चों कॉम्प्लेक्स आयन, कॉम्प्लेक्स आयन अगर एनायन हो, यानी जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है उस पर नेगेटिव चार्ज हो, तो जो मेटल एटम आपके पास है उसके पीछे क्या सफिक्स लगाते हैं, एट, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए तो बच्चों आपका जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो नेगेटिव कब होगा, जब पॉजिटिव काउंटर आयन होगा, तो इसका मतलब यहाँ पे नेगेटिव है, ये एनायन है, तो अब निकलना होगी, निकलेट हो जाएगा। अब देखिए सबसे पहले हमने क्या लिखा, पॉजिटिव काउंटर आयन पोटेशियम, उसके बाद मेटल लिखिए टेट्रासाइनो, टेट्रासाइनो, ठीक है। अब देखो बच्चों ये इंपॉर्टेंट है, ये इस पे क्या आएगा, निकलेट, ऊपर क्या था कॉपर, लेकिन निकल की जगह आप क्या आएगा, निकलेट। तो इसका मतलब अगर नेगेटिव, अ, कोऑर्डिनेशन स्फीयर होता है या पॉजिटिव काउंटर आयन होता है तो हमेशा एट लगाते हैं, तो निकलेट और साथ में उसका ऑक्सीडेशन नंबर। क्लियर। चलो अगर हमारा कॉम्प्लेक्स न्यूट्रल होता है तो उसका नेम कैटायन की तरह ही लिखा जाएगा, यानी मेटल ही नाम आएगा। जैसे ये वाला हिस्सा देखो, कोई काउंटर आयन नहीं है तो इसका मतलब ये न्यूट्रल है। तो सबसे पहले आप लाइगेंड का नाम लिखेंगे तो डाई अमीन हो गया, डाई अमीन हो गया, उसके बाद है डाई क्लोरिडो हो गया, क्लोरिडो, यहाँ पे क्या क्लोरिडो, डाई क्लोरिडो है ना, डाई क्लोरिडो हो गया, ठीक है। और लास्ट में बच्चों प्लेटिनम आ गया, प्लेटिनम है ना, not platinate, platinum और ऑक्सीडेशन नंबर, ठीक है। तो ध्यान क्या रखना है कि अगर कोऑर्डिनेशन स्फीयर में पॉजिटिव चार्ज आता है, यानी अगर नेगेटिव काउंटर आयन होता है तो मेटल एस आ जाएगा, लेकिन अगर उसमें नेगेटिव चार्ज आता है यानी काउंटर आयन पॉजिटिव होता है तो एट लगाना है, निकेलेट, फेरेट, प्लेटिनेट वगैरह वगैरह आ जाएगा। क्लियर, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। अब कुछ स्पेशल केस मैं आपको बताता हूं। देखिए ये वाला हिस्सा, इसका नाम कैसे लिखेंगे, तो सबसे पहले आपको ये पता करना है कि जो सिल्वर है उसका ऑक्सीडेशन नंबर क्या है। तो टोटल यहां पे बच्चों नेगेटिव चार्ज कितना है, दो। तो अगर two x equal to plus two होता है तो x equal to plus one होना चाहिए, यानी हर सिल्वर पे जो है प्लस वन पॉजिटिव चार्ज है। पहले तो ये निकाल लो। अब दूसरा बच्चों ये जो राइट हैंड साइड लिखा है ये हमेशा पॉजिटिव होता है और जो लेफ्ट हैंड साइड लिखा है वो हमेशा नेगेटिव होता है। इसका मतलब ये नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है, ठीक है। तो इसका मतलब ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है ये पॉजिटिव है पूरा के पूरा, ये जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है नेगेटिव है। तो इसमें सिल्वर का नाम अलग-अलग हो जाएगा। तो पहले का नाम देखो है ना, डाई अमीन, पहले देखो डाई अमीन हो गया, और सिल्वर को सिल्वर लिखा और ऑक्सीडेशन नंबर लिख दिया वन। अब बच्चों देखो दूसरा डाई साइनाइडो, और देखो इस समय क्या होगा, आर्जीनेट। क्यों? क्योंकि यहाँ पर नेगेटिव कोऑर्डिनेशन स्पेयर है, समझ के बात। और दोनों का हमने ऑक्सीडेशन नंबर वन वन लिख दिया। अब दूसरा एग्जांपल देखो, प्लेटिनम और प्लेटिनम, टोटल नेगेटिव चार्ज कितना है, माइनस फोर, तो इसका मतलब हर प्लेटिनम पे कितना ऑक्सीडेशन नंबर आएगा, plus two and plus two, ठीक है। लेफ्ट वाला हिस्सा पॉजिटिव, राइट वाला हिस्सा नेगेटिव, ठीक है। इसका कहानी भी वही। पीवाई को हम बोलते हैं पिरिडीन, तो टेट्रापिरिडीन यहां तक आ गए, ठीक है। प्लेटिनम और दो ऑक्सीडेशन नंबर। अब बच्चों लास्ट वाले में आ गया टेट्राक्लोरिडो, टेट्राक्लोरिडो, ठीक है। और प्लेटिनम की जगह अब क्या हो जाएगा, प्लेटिनेट, क्योंकि यहां पर ये नेगेटिव कोऑर्डिनेशन पर है और दोनों में दो दो ऑक्सीडेशन नंबर आ जाएगा। क्लियर हो गया? तो मेटल को मेटल कब लिखते हैं और मेटल को एट कब लिखते हैं, वो डिपेंड करेगा कि जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है उस पर पॉजिटिव चार्ज है या नेगेटिव चार्ज है। क्लियर? अब ये तो पूरी हो गई रूल की बात। अब हम बात करते हैं प्रैक्टिस की कि हम किस तरह से आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर करेंगे, ठीक है। तो आप भी कोशिश कीजिए, मैं भी आपको बताते जाता हूं कैसे करना है, ठीक है। तो पहला कंपाउंड हमारे पास C O N S three six C L six. तो बच्चों पहला कंपाउंड देखो, सबसे पहले हम क्या करेंगे, देखेंगे कि काउंटर आयन कौन सा है। तो काउंटर आयन बच्चों नेगेटिव है, देखो सी एल नेगेटिव है, तो इसका मतलब इस पर जो है पॉजिटिव आने वाला है, है ना, कोऑर्डिनेशन इस पर पॉजिटिव है। तो काउंटर आयन को इस समय राइट हैंड साइड लेफ्ट में लिखेंगे। तो सबसे पहले लाइगेंड के नाम लिखो। तो लाइगेंड कौन सा है, अमीन, और कितने लाइगेंड है, छह लाइगेंड है। तो हो जाएगा बच्चों hexa amine, clear, hexa amine. अब कोबाल्ट है तो मेटल को हम मेटल ही लिखेंगे कोबाल्ट, क्योंकि positive counter, positive coordination sphere है, तो हेक्सा अमीन कोबाल्ट। अब साथ में बच्चों ब्रैकेट में इसका हम क्या लिखेंगे, ऑक्सीडेशन नंबर लिखेंगे। तो ऑक्सीडेशन नंबर आपको निकालना आना चाहिए, मैंने वीडियो बना रखा है, ठीक है। तो काउंटर आयन में सीएल है तो सीएल पे तीन नेगेटिव होते हैं, इसका मतलब इस पे तीन पॉजिटिव होंगे, तो वन टू थ्री हो गया। और लास्ट में क्या लिखेंगे, क्लोराइड। क्लियर। दूसरे पे आते हैं, अगेन कोबाल्ट है और काउंटर आयन नेगेटिव है, तो इस पर पॉजिटिव आएगा, है ना, पॉजिटिव आएगा। क्लियर हो गया, पॉजिटिव आएगा। दो लाइगेंड है तो दोनों लाइगेंड को हम अल्फाबेटिकल ऑर्डर में लिखते हैं। तो पहले अमीन लिखेंगे, तो अमीन कितने हैं, पांच है, तो पेंटा अमीन, पेंटा अमीन हो गया। क्लोरीन भी है साथ में, तो क्लोरिडो।
पेंटाअमीन क्लोरिडो, ठीक है, कोबाल्ट, ठीक है, साथ में इसका ऑक्सीडेशन नंबर। तो इस समय, अ, बाहर, अ, माइनस टू है तो यहाँ प्लस टू होगा, तो बाहर जाके ये प्लस होगा, तो यानी इसका इस समय कोऑर्डिनेशन नंबर कितना होगा, थ्री हो जाएगा। क्लियर। और लास्ट में जो काउंटर है ना उसका नाम हो जाएगा क्लोराइड। क्लियर हो गया। चलो नेक्स्ट थर्ड वाला देखिए, थर्ड वाला क्या बोल रहा है यहाँ पे देखिए, इस समय काउंटर आयन पॉजिटिव है तो कोऑर्डिनेशन स्फीयर क्या होगा बच्चों, नेगेटिव होगा, है ना, नेगेटिव होगा, ध्यान रखें, ठीक है। तो अब देखो सबसे पहले P O T A S S I O M, potassium, क्योंकि पॉजिटिव, अ, काउंटर आयन पॉजिटिव है, पोटेशियम हो गया। फिर गैप देना है, है ना। फिर किसका नाम लिखना है, लाइगेंड का। तो लाइगेंड कितने हैं, सिक्स है, तो साइन, साइनेड, साइनाइडो, हेक्सा साइनो भी बोलते हैं और साइनाइडो बोलते हैं, साइनो, हेक्सा साइनो पूरा के पूरा, ठीक है, हेक्सा साइनो। और इस समय काउंटर आयन, अ, पॉजिटिव है तो आयरन को हम बोलेंगे ferrate, F E R R A T E, ferrate. और टोटल बच्चों इस पे हो जाएगा छह उधर गए तो, अ, इस पे माइनस थ्री प्लस थ्री तीन हो जाएगा इसका ऑक्सीडेशन नंबर, है ना। तो पोटेशियम हेक्सासाइनो फेरेट, इस तरह से हम नोमेनक्लेचर करेंगे। नेक्स्ट स्लाइड में कुछ और है, फोर्थ नंबर वाला देख लेते हैं ना। फोर्थ नंबर वाला अगेन पॉजिटिव काउंटर आयन है तो सबसे पहले इसी का नाम लिखो, तो पोटेशियम, पोटेशियम, ठीक है, सी टू ओ फोर, इसको हम बोलते हैं ऑक्सलेटो, ऑक्सलेटो, ऑक्सलेटो। कितने ऑक्सलेटो है बच्चों, तीन है, तो ट्राई ऑक्सलेटो है ना, तो ट्राई ऑक्सलेटो, ट्राई ऑक्सलेटो। और इस समय पूरा कोऑर्डिनेशन स्फीयर नेगेटिव होना चाहिए, तो आयरन की जगह में क्या आएगा, फेरेट, फेरेट। और इसका ऑक्सीडेशन नंबर आ गया बच्चों, ये होता है दो माइनस तो छह, उधर जाके आ, प्लस, यानी तीन होना चाहिए। Fifth K two P D C L four, again potassium positive counter ion है, तो सबसे पहले इसी का नाम लिखो पोटेशियम, ठीक है। अब P D C L four है तो सबसे उसके बाद किसका नाम आएगा, लाइगेंड का नाम आएगा, गैप देके, तो लाइगेंड जो है चार है तो हो जाएगा टेट्रा, टेट्रा और क्लोरीन है तो क्लोरीन को बोलेंगे बच्चों क्लोरिडो, क्लोरिडो, ठीक है, टेट्रा क्लोरिडो। और, अ, पीडी है तो पीडीडी को हम बोलते हैं पैलेडियम, तो पैले, पैलेडेट, पैलेडेट, और इसका, अ, ऑक्सीडेशन नंबर हो जाएगा टू, है ना। तो चार उधर गए, दो दो, हाँ ठीक है। नेक्स्ट हमारे पास है सिक्स वाला, है ना। अब देखो ये बहुत सारा है भाई, हाँ इस समय आयन नेगेटिव है, इसका मतलब कोऑर्डिनेशन स्फीयर पॉजिटिव होगा, तो कॉन्ट्रा आयन सबसे लास्ट में लिखा जाएगा। तो सबसे पहले लाइगेंड लिखो गुरुजी, है ना। तो लाइगेंड कौन कौन से हैं, देखो एक तो अमीनो है, फिर क्लोरीन है और मिथाइल अमीन है। तो सबसे पहले अमीन लिखें, तो कितने अमीन है, दो अमीन है, तो डाई अमीन, ठीक है, डाई अमीन। उसके बाद है क्लोरीन, तो क्लोरिडो एक ही है, क्लोरिडो, ठीक है। उसके बाद क्या आ गया, ये मिथाइल अमीन है, तो हो जाएगा मिथाइल अमीन, ठीक है, मिथाइल अमीन। और उसके बाद हम लिखेंगे मेटल का नाम, तो हो जाएगा प्लेटिनम। इस समय मेटल, अ, कोऑर्डिनेशन पे नेगेटिव चार्ज है तो प्लेटिनम हो जाएगा। और इसका कोऑर्डिनेशन नंबर आएगा बच्चों, तो ये एक हो जाएगा ना, न्यूट्रल, न्यूट्रल एक, तो यहाँ पे होने वाला है पॉजिटिव, तो दो, यानी हाँ क्लियर, ठीक है। तो इस तरह से हम इसका नॉमेनक्लेचर करने वाले हैं, आप भी ट्राई करो। अब पूछा है कि, अ, आईयूपीएसी नाम लिखना है इनका, ठीक है, पहला, दूसरा, तीसरा, ठीक है। तो अब देखो पहला बच्चों, देखो क्या क्या है, काउंटर आयन नेगेटिव है, इसका मतलब जो कोऑर्डिनेशन स्फीयर है वो पॉजिटिव होगा, तो मेटल मेटल की फॉर्म में लिखा जाएगा। तो सबसे पहले आप क्या करो, लाइगेंड के लिखो। तो लाइगेंड बच्चों कौन सा है, अमीन है, और कितने लाइगेंड है, छह है। तो सबसे पहले क्या करेंगे, हेक्सा अमीन, हेक्सा अमीन, ठीक है। और ये क्या है, कोबाल्ट है, तो कोबाल्ट ही लिखेंगे, हेक्सा अमीन कोबाल्ट, ठीक है। और कोबाल्ट में इस समय ऑक्सीडेशन नंबर होने वाला है, हाँ थ्री, थ्री पॉजिटिव, ठीक है। और लास्ट में आ जाएगा क्लोराइड। क्लियर हो गया। दूसरा, दूसरा क्या बोल रहा है बच्चों, ये वाला, हाँ अभी तो हो गया था ना ये di amino, अ, मिथाइल अमीन प्लेटिनम को, ये हो गया था जस्ट पीछे पिछली वाली स्लाइड में मैंने कर दिया था। तीसरा टाइटेनियम है, और देखो इस समय बच्चों आयन है, तो आयन को हम लास्ट में आयनी फॉर्म में लिखेंगे। तो लाइगेंड इस समय पॉजिटिव है तो टाइटेनियम को टाइटेनियम ही आएगा, और वाटर को हम लिखते हैं एक्वा, और कितने वाटर है, छह वाटर है, तो हो जाएगा hexa A Q U A aqua, hexa aqua, ठीक है, hexa aqua titanium, hexa aqua titanium. और इस पर जो ऑक्सीडेशन नंबर होगा वो होगा तीन, ठीक है, और लास्ट में लिखेंगे बच्चों आयन, ठीक है। तो hexa aqua titanium ion, clear हो गया। नेक्स्ट देखिए, कोशिश कीजिए यहां पर।
काउंटर आयन नेगेटिव है, इसका मतलब कोऑर्डिनेशन इस पर क्या होगा, पॉजिटिव होगा, ठीक है। तो अब देखो पहले इसी का नाम लिख लेते हैं। तो सबसे पहले लाइगेंड लिखो, अमीनो, क्लोरो और नाइट्रो, तो तीनों को अल्फाबेटिकल ऑर्डर में, तो बच्चों हो जाएगा टेट्रा अमीन, टेट्रा अमीन, उसके बाद है क्लोरिडो, क्लोरिडो, उसके बाद है नाइट्रो। तो टेट्रा अमीन क्लोरिडो नाइट्रो सारे के सारे अल्फाबेटिकल ऑर्डर में। कोऑर्डिनेशन स्फीयर पॉजिटिव होगा तो कोबाल्ट को कोबाल्ट ही लिखेंगे, कोबाल्ट। और लास्ट में इसका ऑक्सीडेशन नंबर आएगा बच्चों नाइट्रो के प्लस माइनस वन इधर, माइनस वन इधर, टू और इधर प्लस वन, ठीक है, तो थ्री हो जाएगा इसका, वन टू थ्री, ठीक है। और लास्ट में आएगा क्लोराइड। भाई ऑक्सीडेशन नंबर गड़बड़ हो तो बता देना मुझे, है ना। चलो ठीक है, नेक्स्ट हमारे पास है फिफ्थ वाला, तो आयन है तो लास्ट में आयन जोड़ना है और पॉजिटिव है तो इसका मतलब मैग्नीज मैग्नीज ही होने वाला है, ठीक है। तो एच टू ओ सिक्स तो हो जाएगा hexa aqua, hexa aqua manganese. Manganese की स्पेलिंग मुझे आती नहीं भाई, होगा M A N A G N E S E manganese, ठीक है। और इसका ऑक्सीडेशन नंबर होने वाला है टू, तो टू को आप रखो रोमन अंक में ब्रैकेट के अंदर और लास्ट में जोड़ोगे आयन, ठीक है। फोर्थ, फोर्थ भी आयन है लेकिन नेगेटिव है, देखो तो निकल को हम इस समय निकलेट कर देंगे, है ना। तो देखो क्या हो गया, टेट्रा, टेट्रा क्लोरिडो, टेट्रा क्लोरिडो और निकल होने वाला निकलेट, निकलेट, और ऑक्सीडेशन नंबर है चार दो दो हो जाएगा। क्लियर, ठीक है, हम्म, इस तरह आ जाएगा ये। समझ में बात आ गई कैसे कर रहा हूं, तो वो सारे रूल आपको ध्यान में रखना, इजीली हो जाएगा। नेक्स्ट हमारे पास है ये देखिए एक दो और तीन, ठीक है। चलो पहला देख लेते हैं, निकल क्लोरीन, ये तो बहुत इजी है, ठीक है, अभी मैंने आपको बताया था यार। तो देखो counter ion, counter ion negative है, है ना, सॉरी, तो इस पर जो है पॉजिटिव स्पेयर होगा, तो क्या होने वाला है देखो, हेक्सा, हेक्सा अमीन, सबसे पहले लाइगेंड का नाम प्लस कितने लाइगेंड है, हेक्सा अमीन और निकल, निकल, हेक्सा अमीन निकल, ठीक है। और ऑक्सीडेशन नंबर होने वाला है बच्चों निकल का तो दो है तो दो ही होगा एग्जैक्टली दो, और लास्ट में क्लोराइड, क्लियर? दूसरा देखिए कॉपर ईएन, ईएन का मतलब होता है इथाइन, इथाइलिन डाई अमीन, यानी one two di ethene one two di amine, ठीक है। और कितने हैं, तीन है, तो पॉलीडेंटेड है, तो क्या करेंगे हम, ट्रिस लिखेंगे। तो सबसे पहले क्या करेंगे, ट्रिस, ठीक है, और ब्रैकेट में करेंगे एथेन, एथेन, और तब आएगा बच्चों वन टू डाई अमीन, ठीक है, और ब्रैकेट क्लोज। अब आएगा पॉजिटिव है तो कोबाल्टी लिखेंगे, है ना, और ऑक्सीडेशन नंबर कितना है, तीन है। क्लियर? हाँ बिल्कुल, कोई काउंटर आयन नहीं है, कोई चार्ज नहीं है, तो न्यूट्रल है। तो न्यूट्रल किसके जैसे लिखा जाता है, कैटायन के जैसे, ठीक है। और सीओ को बच्चों हम क्या बोलते हैं, कार्बोनिल, ठीक है। सीओ ध्यान रखें हमेशा, सीओ जहां भी होगा उसका नाम होगा कार्बोनिल, तो हो जाएगा टेट्रा, टेट्रा कार्बोनिल, ठीक है, टेट्रा कार्बोनिल निकल, सॉरी है ना, कैपिटल लेटर तो लाना ही नहीं है, निकल, टेट्रा कार्बोनिल निकल, ठीक है। और ऑक्सीडेशन नंबर बच्चों क्या हो जाएगा, जीरो। चलो तो ये सब मैंने आपको बता दिया आईयूपीएसी नोमेनक्लेचर कैसे करते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए, कंजूसी मत कीजिए, तो मुझे थोड़ा सा प्रोत्साहन मिलेगा आपके लाइक शेयर और कमेंट से, ठीक है। Thank you very much.